वीवो का लेटेस्ट स्मार्टफोन वीवो वी 40 प्रो लॉंच हो चुगा इंडिया के अंदर और इसी सेग्मेंट में एक स्मार्टफोन आता है मोटो एज 50 अल्ट्रा बात करेंगा जिन दोनों के बारे में दोनों का कंपेजि़न करेंगे काफी सारी ऐसी है जो तो अंदर आपको ऐसा के यह संब कुन सा बैक्र वीडियो में दोस्तों वीडियो में आगे बनने से पहले आप लोगो से चोटी सी रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइख करके चाहिए जरूर जाना और चैनलों को सब्सक्राइब करके बैल ऐकल ओन कर देना क्यूंकि इससे मैं सपोर्ट मिल जाता है और आपको ऐसी इमेजिंग वीडियो देखने के लिए मिलती रहती है वीडियो को सटर्ट करने से पहले आप लोगों के लिए इस्क्राइमर courageous करनी वालों वालों कि कौन से स्माटफॉन मैं कौन सेổi हैं कि हमारे पॉन में यह है वह मैं आपको वताने वालों के यह लेकिन जब आteen फरीद स्टार्टिम् करते हैं दोनों स्मार्पh邨कों के बोकैने दीफिरेक डिखने के लिएँ मिल जाएगा एक adapter देखने के लिए मिल जाएगा, USB Type-C Cable मिल जाएगी, एक phone case मिल जाएगा, SIM ejector tool मिल जाएगा और कुछ user guides देखने के लिए मिल जाएगी बस फरा कितना है कि जो motor है उसकंद आपको Type-C to Type-C Cable देखने के लिए मिलती है जबकि आपके वीवो के अंदर आपको USB-C Type-C मिलती है, बाकि दोनों के अंदर बिल्गूल सब कुछ सेम देखने के लिए मिल जाएगा चलिए बात करते हैं दोनों स्मार्टफोंस की डिस्पले के बारे में, वीवो के अंदर आपको 6.78 इंचिस की Full HD Plus एक Curved AMOLED डिस्पले देखने के लिए मिल जाती है इसकंद आपको 120 हर्स का refresh rate देखने के लिए मिलता है, 45 नीट्स की peak brightness मिलती है और इसी के साथ में आपको Short Alpha Glass देखने के लिए मिल जाता है प्रोटेक्शन के लिए अगर बात करें अपने Moto की तो इसकंद आपको मिलती है 6.7 इंचिस की एक 1.5K resolution वाली एक P-OLED डिस्पले और 144 हर्स का refresh rate इसमें मिलता है आप 200 नीट की peak brightness है और उसी के साथ में आपको Gorilla Glass Victus का प्रोटेक्शन देखने के लिए मिल जाता है तो यहां पर आपकी Moto की डिस्पले वो थोड़ी सी बैटर आप बोल सकते हैं हाला कि जो डिस्पले आपको मिलती है वीओ के अंदर वो बुरी नहीं है वो भी काफी अच् है साथ में हम बात करें रिफ्रेश रेट की तो 144 हट्स का है Moto के अंदर जो गेमिंग के लिए से काफी बैटर माना जाता तो यहां पर मैं इस्पेक्स के इसाब से बताना हूं कि जो बैटर डिस्पले है वो निकल के आती है Moto की बट हाँ वीओ की डिस्पले भी बुरी नहीं जो प्रोसेसर विओ के इंदर है उसका जो एंटी स्कोर है वो है लग बग 15,11,000 प्लस और जो प्रोसेसर आपको मिलता है Moto के इंदर स्वाइब ड्रेगन का उसका एंटी स्कोर है 14,000,000 प्लस तो दोनों में डिफ्रेंस ज्यादा निया कोई बड़ा डिफ्रेंस नहीं होता बठाव स्लाइटली बैटर निकल के आता है विओ का प्रोसेसर मीडियाटक डैमिस्टी थोड़ा सा बैटर हैं पे निकल के आता है औ और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के सोफ्ट्वेर्स के बारे में विओ के अंदर आपको फंटा चोएस 14 मिलता है जो की एंड्रोड 14 बेस है इसकंदर तीन साल के एंड्रोड अपडेट्स और चार साल के सिक्यूर्टी अपडेट्स देखने के लिए मिल जाएंग बाटरी चार्जिंग 155Wh बाटरी बेटरी ऑपको 10 विवेरफ्ट्व शेरिंग मिलती है कि आपको बैक साइड में अगर कोई उर्पोर्ट्स रखते हैं जो कि वार्लेस होता है उल्टा करके रखना सिर्फ आपको आपको पावर्ड पर चेरिंगर करके तो आपके फ किदूर तो यहां पर आपने साब सब्सक्राइब कर सकते हैं यह मैं आप पर चोड़ता हूं और अब बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन के कैमरा सेट अप के बारे में विवो के अंदर आपको रीडर साइड में प्राइब इनी गैमरा 50 मेगा पिक्सल का मिलता है यह विद ओवायस आता है इसके अंदर वन पॉइंट एट एट का अपर्चर देखने के लिए और इसके अंदर सोनी आइमेक्स अपर्चर के साथ में बात करें अगर अपने मोटो की प्राइमीरी क्यामरा देखने के लिए मिलता है इसमें 50 मेगा पिक्सल का और यह विद ओएस आता है इसके अंदर आपको ओमनी विजन का ओवी 50 एच सेंसर दिया गया थेड़ कैमरा 50 मेगा पिक्सल का एक अल्टरा वा और यह 3 o.2 open जुम कर सकता है अगर बात करें वीमो की तो उसको एक्स तक प्रसका और यह मं कर्दिया और आगर बात करें अपने वीडियो रिकौर्णिस की दोने स्मार्ट पोन में जो जो हमारे विवो है वापना रिंटर से 4K 30fps तक शूट कर सकता है लेकिन अगर बात करें मोटो की वो अपने रियर और फ्रेंट दोनों से 4K 60fps तक सूट कर सकता है काम दोनों गदर काफी अच्छे दिये गए लेकिन अब मुसे पूझे को आपको चीज करूंगा पहले तो यहां पर तो यहां पर यहां पर मैं आपको टेली फोटो के लिए तो रिकमेंड करूंगा आप मोटो ही लीजगा बटापकर काम नहीं तो शायद आप जा सकते हैं इसके सेंसर के लिए तो मैं यहां पर थोड़ा सा सुनी की तरफ जाना चाहूंगा चाहूंगा चाहिए अच्छे हैं फोटोस के लिए बाकि आपको लेकिन मोटो सपोर्ट करता है लेकिन मोटो सपोर्ट करता है आप लोगों के लिए अगर आपको 60fps ही चाहिए तो फिर मोटो की तरफ सिफ्ट होना पड़ेगा और अगर जादा आपको पूरी किलियाटी चाहिए ना यूट्यूबर्स फोटो क्लिक करके वीडियो बनाके वह भी गलत नहीं बताया आप देख लिए आपको क्या चाहिए टेली फोटो चाहिए तो मोटो बढ़िया बट अकर आपको इन में से किसी के ऐसा खास नीड है नहीं तो मैं आपको रिगमेंड करूंगा आप जा सकते हैं वीवो वी 40 प्रो की तरफ और आप बात करेंगे द बात करेंगे इनके बारे में इनके प्रास के बारे में लास्त में आपको और्रोल बढ़ाऊंगा कौन सा स्मार्पोन बेस्टाब कून सा परचेस कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले विवो के साथ में इसका पहली अवेरेंट आता है 8256 का जिसका प्राइस निकल के आता है 49,999 रुपे दूसरा वेरेंट है 12.512 का जिसका प्राइस निकल के आता है 55,999 रुपे बात करें मोटो की तो इसका दर एक ही वेरेंट आता है 12-512 का जिसका प्राइस है 54,900 रुपे और अब बात शुरू होती है भाई कौन से स्मार्पोन लेना बैस्ट होगा हमारे लिए ठीक है तो देखे पहले मैं बात कुरूंगा प्राइसिंग की तो विवो के अंदर आपको एक प्लस पॉइंट मिलता है क्या 856 वाला वरियंट है फिफ्टी थाउजंड का जब की मोटो कंदर से पेकी वेरेंट है और वह आपको पेड़ेगा 56,000 का ठीक है तो बेस वेरेंटी लिना चाहते है कंप्राइस में तो फिर विवो तो बैस्ट है उस लिहास से तो अच्छा है विवो बाकि गेमिंग के मामले में विवो के अंद विवो के उसके सब चीच के लिए रहें गेमिंग के लिए तो विवो आप ले सकता है कोई दिक्कत नहीं कहीं से कहीं तक बट इस्टेल अगर आपको टेली फोटो यूज करना है तो भाई या फिर तो आपको जाना पड़ेगा मोटो के अंदर ही टेली फोटो लेंस बैटर कि अगर फास चार्जिंग और बैटरी का इतना कोई शूव है नहीं एक के अंदर बैटरी ज्यादा तो चीज़े आपसमें मैनेज हो जाएंगी क्योंकि जो फून थोड़ा लेट चार्ज हो बैटरी चोटी है लेकुकि 125 वोट की फास चार्जिंग है तो इस तरह से आपको सजेस्ट कर रहा हूं क्योंकि आपको 50,000 सारी मिल जाएंगी देखने के लिए बट आपको अगर मोटो लेना तो आपको 56,000 तक पहुंचना पढ़ेगा निकिशार एक्स्टर पे गढ़ने बढ़ेंगे तो अगर आप कम प्राइस में चाहते हैं मोटो से कम प्राइस शिके genuinely poop और मोटो के अंदर तो आइओ नोत शारी सीचेट के लिए को समझ में आगे मरा के लिए गेमिंग के लिए एक प࡜ आफ औरवराल पावर पैक क्याईए व्यों ले दिक्कत कहीं से कहीं तक आपको नहीं आएं में इंदो करना चैनल प्लेन सब्सक्राइब करके बले करना मिलूंगा आप लोगों से एसी किसी नेक्स टैक वीडियो में तब देके लिए चैहिंद वन्दे मातर हो